नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आइए बात करते हैं आज विषाणु के बारे में। विषाणु यानी कि वायरस, तो क्या होती है इसकी संरचना, क्या पाए जाते हैं इसके अंदर कौन कौन से पदार्थ, बात करते हैं। इसमें केवल अनुवांशिक पदार्थ डीएनए डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल अथवा आरएनए, यहाँ आरएनए लिखेंगे, मिसप्रिंट है, डीएनए तथा आरएनए होता है, जिसके कारण वायरस में जनन, वंशानुगति, उत्परिवर्तन की क्षमता होती है। किसके कारण? डीएनए और आरएनए के कारण ये क्या कर सकते हैं? इसके कारण ये जनन, वंशानुगति और उत्परिवर्तन, कुछ परिवर्तन भी कर सकते हैं। वायरस के प्रत्येक कण को विरियन कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वायरस का प्रत्येक कण जो होता है उसको कहा जाता है विरियन, विरियन कहते हैं। अब वायरस की संरचना के बारे में बात करते हैं। तो वायरस के चारों ओर प्रोटीन का खोल होता है। वायरस के चारों ओर किसका खोल होता है? प्रोटीन का खोल होता है। अब ये प्रोटीन का खोल जो होता है इसे कहा जाता है कैप्सिड। प्रोटीन के खोल को क्या कहा जाता है? कैप्सिड। प्रश्न पूछा जा सकता है कैप्सिड क्या है? तो कैप्सिड क्या है? वायरस के चारों ओर प्रोटीन का जो खोल होता है उसको कहा जाता है कैप्सिड। ठीक है, आगे बात करते हैं। कुछ प्राणी वायरस होते हैं जिनमें पाया जाता है सिर्फ डीएनए, और डीएनए का अर्थ होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल। कुछ पादप वायरस होते हैं और पादप वायरस में पाया जाता है आरएनए, राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। और कुछ होते हैं जीवाणु भोजी। तो जीवाणु भोजी क्या होते हैं? देखो, जीवाणुओं पर परजीवी वायरस को जीवाणु भोजी कहते हैं। यानी ऐसे जीव होते हैं, उन जीवों पर परजीवी के रूप में वायरस पाए जाते हैं। जैसे मनुष्य के रूप में बात करें तो जैसे जुएं पाई जाती हैं, ठीक है, तो जिस प्रकार जुएं हमारे शरीर में परजीवी के रूप में होती है, उसी प्रकार कुछ जीवाणु पर जो वायरस परजीवी के रूप में होते हैं उन्हें कहा जाता है जीवाणु भोजी। अब इसका एक उदाहरण है, देखिए टी फोर जीवाणु का नाम है टी फोर जीवाणु भोजी, जो कि एसेरिकिया कोलाई जीवाणु का परजीवी होता है। ये देखिए टी फोर एसेरिकिया कोलाई एक जीवाणु होता है, उस जीवाणु पर एक वायरस होता है, उस वायरस का नाम है टी फोर, और टी फोर को कहा जाता है जीवाणु भोजी। क्यों? क्योंकि ये परजीवी वायरस है। देखिए यहाँ पर वायरस का संक्षिप्त वर्णन हमने कर लिया है, वायरस के बारे में इतना जानना हमारे लिए काफ़ी है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो कि बहुत बड़ा टॉपिक भी है, और ये टॉपिक है वर्गीकरण, classification. विभिन्न प्रकार के पादप और जंतुओं का वर्गीकरण इसके अंदर हम पढ़ेंगे, क्ला-, classification इसके अंदर हम पढ़ेंगे। तो वर्गीकरण एक बहुत बड़ा टॉपिक है। आइए बात करते हैं वर्गीकरण की शुरुआत की बातें, क्या विशेष है। आधुनिक वर्गीकरण या द्विनाम पद्धति या फिर आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जो जनक है, देखिए आधुनिक विज्ञान का जनक, द्विनाम पद्धति का जनक, आधुनिक वर्गीकरण करने वाले और आधुनिक वनस्पति विज्ञान, तीन प्रश्न बनते हैं यहाँ पर, और इन तीनों का जवाब एक ही है, कैरोलस लीनियस। वेरी इंपॉर्टेंट। आधुनिक वर्गीकरण का जनक कैरोलस लीनियस, द्विनाम पद्धति का जनक कैरोलस लीनियस, और आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक है वो भी कैरोलस लीनियस है।
वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई होती है जाति। किसी भी पादप हो चाहे जंतु हो, उनको वर्गीकृत करने की यदि सबसे छोटी इकाई की बात की जाए तो सबसे छोटी इकाई होती है जाति। पंच जगत अवधारणा, देखिए पंच जगत अवधारणा देने वाले वैज्ञानिक थे R H Whittaker. R H Whittaker, R H Whittaker ने पंच जगत अवधारणा दी, अर्थात इनको क्या किया, वर्गीकृत किया। कैसे किया, देखिए पंच जगत अवधारणा के अकॉर्डिंग देखें तो सबसे पहले आते हैं मोनेरा। तो देखिए मोनेरा क्या होते हैं, मोनेरा में मुख्य रूप से प्रोकैरियोटिक जीव आते हैं और प्रोकैरियोटिक जीव के बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं वह कोशिकाएं होती है जो कैसी होती है, अविकसित होती है, उसके अंदर सुव्यवस्थित केंद्रक नहीं पाया जाता है, पूर्ण रूप से कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं, उन्हें कहा जाता है प्रोकैरियोटिक कोशिका। और इसमें इसके उदाहरण की बात करें तो जैसे जीवाणु है, नील हरित शैवाल है और माइकोप्लाज्मा। तो ये माइकोप्लाज्मा है जो सबसे छोटी कोशिका होती है। तो इसमें क्या क्या आते हैं, जीवाणु, नीले हरे शैवाल और माइकोप्लाज्मा, ये किसके अंदर आते हैं, मोनेरा के अंदर आता है। दूसरा है प्रोटेस्टा, इसको प्रोटिस्टा करेंगे, प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा क्या होता है, ये बहुकोशिकीय जीव जैसे कि प्रोटोजोआ, यीस्ट, इसके अंदर आते तो सूक्ष्म जीव ही हैं, लेकिन कौन से, बहुकोशिकीय जीव इसके अंदर प्रोटिस्टा में श्रेणी में रखे गए हैं। तीसरा आता है प्लांटी। देखिए नाम से पता चला प्लांट यानी प्लांट, प्लांट यानी पौधे, इसमें भी बहुकोशिकीय और प्रकाश संश्लेषण करने वाले सजीव आते हैं जैसे पादप। तो पादप की श्रेणी में रखे गए हैं, प्लांटी में रखे गए हैं। अगला आता है फंजाई। फंजाई हम जानते हैं कवक होते हैं, यह परपोषी और परजीवी होते हैं जैसे मशरूम, मशरूम जिसे हम सांप की छतरी कहते हैं, तो ये मशरूम होता है। और मशरूम को क्या किस कैटेगरी में रखा गया है, फंजाई की कैटेगरी में रखा गया है। और फिर लास्ट आता है एनिमेलिया। एनिमेलिया क्या है, देखिए प्रोटोजोआ के अलावा समस्त जंतु इस वर्ग में आते हैं। प्रोटोजोआ को छोड़ दिया जाए तो जितने भी जीव बचेंगे पीछे वो सारे किसमें आ जाएंगे, एनिमेलिया में आ जाएंगे। तो पंच जगत अवधारणा के अकॉर्डिंग इन्होंने संपूर्ण जातियों को कितने भागों में बांट दिया, पांच भागों में बांट दिया। कौन कौन से पांच भाग थे ये देखो, पांच भाग है। पहला है मोनेरा, दूसरा है प्रोटिस्टा, तीसरा है प्लांटी, चौथा है फंजाई और पांचवा है एनिमेलिया। ये पंच जगत अवधारणा किसके द्वारा दी गई, आर एच विटेकर द्वारा दी गई। आर एच विटेकर ने संपूर्ण प्राणियों को पांच भागों में बांट दिया था। आइए बात करते हैं एक को लेकर पूरा वर्णन करते हैं इनका, संक्षिप्त और सुव्यवस्थित। सबसे पहले बात करते हैं मोनेरा के बारे में। इस प्रकार के जीवों में संगठित केंद्रक और कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं। तो साफ बात हो गई, ये कोशिकाएं इनके अंदर कैसी है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं इनके अंदर पाई जाती है। क्यों? क्योंकि इनके अंदर सुसंगठित केंद्रक और कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं। और इनमें जो जनन होता है वो संयुग्मन द्वारा होता है। एक अणु दूसरे से जुड़ जाता है, नए जीव का निर्माण हो जाता है। एक जीव बीच में से टूटेगा, नए जीव का निर्माण हो जाता है। इसके उदाहरण है जीवाणु, नील हरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा। बहुत इंपॉर्टेंट है। विटेकर द्वारा कौन से जीवों को मोनेरा श्रेणी में रखा गया है? तो इसमें आएगा माइकोप्लाज्मा, नील हरित शैवाल और जीवाणु। ये किसमें कैटेगरी में रखे गए? मोनेरा।
आगे आता है प्रोटिस्टा। इसमें एक कोशिकीय यूकेरियोटिक जीव आते हैं। इन जीवों में गमन करने के लिए सीलिया और फ्लैजिला, फ्लैजिला ना, सीलिया और फ्लैजिला पाए जाते हैं। तो ये कैसे जीव होते हैं? यूकेरियोटिक जीव होते हैं। किसमें? प्रोटिस्टा में एक कोशिकीय यूकेरियोटिक जीव आते हैं और इनमें फ्लैजिला और नामक संरचनाएं पाई जाती है, सीलिया और फ्लैजिला नामक। जनन अलैंगिक होता है, जैसे diatom, protozoa, paramecium, euglena, amoeba, ये उसके कुछ उदाहरण है। चलो बाकी के बारे में तो नहीं जानते हम, लेकिन अमीबा है, यूग्लिना है, अमीबा के बारे में तो हमें सुना ही है। तो अमीबा की ये जो संरचना नीचे दी हुई देखिए, चित्र दिया हुआ, इसका कोई निश्चित आकार या आकृति नहीं होती है। और अमीबा के अंदर जो जनन होता है वो कैसा होता है? अलैंगिक होता है। हम जानते हैं बीच में से टूटता है, दो अमीबा, दो से चार, चार से आठ, ऐसे बनते जाते हैं। ठीक है, ये आ गया पैरामीशियम और ये आ गया यूग्लिना। तो इस प्रकार ये जो जीव हैं diatom, protozoa, paramecium, euglena, amoeba, ये किस कैटेगरी में रखे गए? ये रखे गए प्रोटिस्टा की कैटेगरी में। आगे बात करते हैं फंजाई में। देखिए फंजाई नाम से पता चल रहा है कवकों की बात करेंगे। यह विषमपोषी यूकेरियोटिक जीव होते हैं। ये पोषण के लिए सड़े गले कार्बनिक पदार्थों को अवशोषित करते हैं। इन्हें मृतजीवी भी कहते हैं, क्योंकि ये मरे हुए पदार्थों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं, इसलिए इन्हें मृतजीवी कहते हैं। ये विषमपोषी होते हैं और यूकेरियोटिक जीव होते हैं। यूकेरियोटिक यानी इनके अंदर कोशिका जो होती है वो कैसी होती है? सुव्यवस्थित कोशिकाएं होती है। और विषमपोषी का अर्थ है कि पोषण के लिए दूसरों पर निर्भर रहना। तो ये पोषण के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं और सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ये क्या करते हैं? कार्बनिक, कार्मिक लिखा हुआ है या कार्बनिक करेंगे ना, सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ये अपना पोषण प्राप्त करते हैं। कवकों की कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल के साथ, देखिए वो ये लाइन जो आ रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कवकों की कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल के साथ में स्थायी संबंध बनाती है, जिसे सहजीविता कहते हैं। कवक क्या करते हैं? कवक जो होते हैं वो शैवाल के साथ में जुड़ जाते हैं। कवक, कवक शैवाल के साथ जुड़ जाते हैं और कवक और शैवाल आपस में जुड़कर एक नई जाति का निर्माण कर लेते हैं, जिसे कहा जाता है लाइकेन। क्या कहा जाता है? लाइकेन। Very important. Lichen में किस किस को रखा जाता है? लाइकेन की श्रेणी में कौन कौन से आते हैं? तो इसका आंसर होगा कवक और शैवाल। कवक और नील हरित शैवालों से क्या बनते हैं? लाइकेन। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है। ध्यान रखना है, कवक और शैवाल से क्या बनते हैं? लाइकेन बनते हैं। फिर बात करते हैं फंजाई की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन और पॉलीसेकेराइड से बनी होती है, जैसे यीस्ट और मशरूम। जो मशरूम होते हैं, मशरूम और यीस्ट ये किस कैटेगरी में आते हैं? ये कौन सी कैटेगरी में आएंगे? ये फंजाई कैटेगरी में आएंगे, मशरूम की कैटेगरी में, कवक की कैटेगरी में आते हैं।
आगे बात करते हैं प्लांटी। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है प्लांट पादप आएंगे इसमें अंदर। इस श्रेणी में सभी प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव आते हैं। इन्हें विभिन्न भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला जैसे थैलोफाइटा। थैलोफाइटा क्या होता है, देखिए इस प्रकार के पादप में जड़, तना और पत्ती में विभेद नहीं किया जा सकता। इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? इस लाइन का अर्थ हुआ कि यदि हमें थैलोफाइटा पादप श्रेणी का कोई पादप दे दिया जाए तो यहाँ से हम नहीं बता सकते कि जड़ कौन सी है, तना कौन सी है और पत्ती कौन सी है, हम बता नहीं सकते। तो ऐसे कौन सी कैटेगरी में रखे जाते हैं? थैलोफाइटा में रखे जाते हैं। इनमें जो जनन होता है, इनमें जो जनन होता है वो कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन, तीनों प्रकार के जनन इनके अंदर पाए जाते हैं। जैसे उदाहरण है क्लेमाइडोमोनास, वॉलवॉक्स और कारा। तो ये कुछ उदाहरण दिए हुए देखिए, ये कारा का है, ये वॉलवॉक्स का है, ये क्लेमाइडोमोनास का है, ठीक है, सॉरी ये वॉलवॉक्स का है सबसे ऊपर वाला, ये क्लेमाइडोमोनास का है, ठीक है, और ये लास्ट वाला जो है ये कारा का है। तो यहाँ पे उदाहरण देखो, ये जैसे मैं वॉलवॉक्स की बात करूँ, इस वाला डायग्राम, इस वॉलवॉक्स में आपको दिख रहा है कि इसकी जड़ कहाँ है, इसकी पत्ती कहाँ है, इसका तना कहाँ है, हम पता नहीं कर सकते। ये वाला डायग्राम देख लीजिए, कारा, कारा में भी हम ये देखेंगे कि ये हमें पत्ती है या तना है, इसमें भी कुछ खास विभेद नहीं कर सकते। और ये रहा क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास में भी हम इनके अंदर पत्ती तना के बारे में विभेद नहीं कर सकते। तो ये जीव किस कैटेगरी में रखे जाते हैं? थैलोफाइटा के अंदर। फिर बात करते हैं अगली कैटेगरी है ब्रायोफाइटा। तो ब्रायोफाइटा क्या होता है, देखिए इस श्रेणी में उभयचर पादपों को रखा जाता है और उभयचर का अर्थ हम जानते हैं कि जो स्थल और जल दोनों पर निवास करते हैं, स्थल और जल। इस पादप, इसमें पादप भूमि और जल दोनों पर जीवित रह सकता है। पादपों का वास्तविक मूल, पादपों में वास्तविक मूल यानी जड़, तना और पत्तियां नहीं होती है, जैसे मार्केंशिया और फ्यूनेरिया। इनके अंदर वास्तविक मूल, तना, पत्तियां नहीं पाई जाती है। और इनमें जो जनन होता है वो किसके द्वारा होता है? अलैंगिक जनन द्वारा इसके अंदर जनन पाया जाता है। अलैंगिक जनन का अर्थ आप जानते होंगे कि इसके अंदर किसी भी नर युग्मक प्लस मादा युग्मक का मिलना आवश्यक नहीं है। नर युग्मक मादा युग्मक का मिलना कोई जरूरी नहीं है, तो वो जनन कहलाता है अलैंगिक जनन। तो यहाँ पर देखिए एक चित्र बनाया हुआ है फ्यूनेरिया का। ये फ्यूनेरिया में देखिए ये कुछ जड़ें हैं, लेकिन एग्जैक्ट मूल नहीं लग रही है, मूल जैसी संरचना है, ये पत्तियां हैं लेकिन एग्जैक्ट पत्ती जैसी संरचना इनके अंदर आई नहीं पाई जाती है। तो ऐसे पादप ऐसे किस श्रेणी में रखे जाते हैं? ब्रायोफाइटा में रखे जाते हैं। फिर अगला बात करते हैं टेरिडोफाइटा। इस श्रेणी में पादप के जड़, तना और पत्तियों में विभेद किया जा सकता है। ये पहली ऐसी कैटेगरी आई है जिसके अंदर जड़, तना और पत्तियों में विभेद किया जा सकता है। तो कौन-कौन से आते हैं इसके अंदर देखिए, इन पदार्थों के, इनमें पदार्थों के संवहन के लिए जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं। देखिए इसका क्या अर्थ हुआ, तत् जैसे मार्सिलिया, सिलेजिला, इक्विसिटम। यहाँ पर इसका मतलब ये हुआ कि ये पहले पादप ऐसे हैं जिनके अंदर क्या-क्या पाए जाते हैं, जाइलम और फ्लोएम। तो कौन से पादप की श्रेणी में फ्लोएम और जाइलम उपस्थित होते हैं? उदाहरण होगा आपका टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा के उदाहरण है मार्सिलिया, सिलेनिजेला और इक्विसिटम, ये कुछ उदाहरण हैं। तो यहाँ पर देखिए इक्विसिटम का कुछ चित्र बनाया हुआ है। इस डायग्राम आप देख रहे हो कि बिल्कुल सारी चीज़ों में विभेद किया जा सकता है। ये जड़ें यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रही है, तना जो है वो बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है, है ना, और बाकी बची हुई संरचना ये पत्तियां। तो जड़, तना, पत्तियां में विभेद किया जा सकता है और इनके अंदर जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं। ठीक है, अब एक यहाँ पर विशेष पॉइंट है, ये हमें ध्यान रखना है, जो कि येलो बॉक्स है। थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा में जननांग अप्रत्यक्ष होते हैं तथा फल तथा फल और बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है, अतः इन्हें क्रिप्टोगैम्स कहलाते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा ये ऐसी श्रेणियों के पादप आते हैं जिनके अंदर अप्रत्यक्ष जनन अंग पाए जाते हैं और ये बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं रखते, इसीलिए इन्हें कहा जाता है क्रिप्टोगैम्स। तो क्रिप्टोगैम्स किन्हें कहा जाएगा? जिनमें बीज उत्पन्न करने की, बीज, फल और बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं पाई जाती है, उन्हें कहा जाता है क्रिप्टोगैम्स। आगे बात करते हैं आवृत बीजी के बारे में। देखिए आवृत बीजी के बारे में क्या है। ऐसे पौधे जिनके फल बीजों के अंदर ढके हुए होते हैं, ऐसे पौधे जिनके बीज फलों के अंदर ढके हुए होते हैं, अर्थात बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है, बाद में फल बन जाता है, इन्हें पुष्पी पादप भी कहा जाता है। कुल मिलाकर क्या होता है, कोई भी पादप होता है तो उसका बाहर वाला आगे का भाग पुष्प और बीच में जो अंडाशय का भाग होता है फुला हुआ, उसके अंदर होते हैं बीज और बाकी जो है वो तना से जुड़ा हुआ होता है। तो ऐसे पादप जो होते हैं उनको कहते हैं अनावर्त बीजी। कहने का मतलब ऐसे पौधे जिनके बीज जो होते हैं वो फलों के अंदर ढके हुए होते हैं, अर्थात बीजों का विकास कहाँ होता है, अंडाशय के अंदर होता है, जो बाद में फल बन जाते हैं उन्हें पुष्पी पादप भी कहते हैं। आगे लिखा है इनमें लैंगिक जनन पाया जाता है, जैसे सरसों, आम, बरगद। तो सरसों, आम, बरगद ये कौन से पादपों के उदाहरण हैं? ये अनावर्त बीजी पादपों के उदाहरण हैं। I think इसमें एक पीछे छूट गया, हम वापस देखते हैं। हाँ, अनावर्त बीजी, इसको लिखेंगे आवर्त बीजी। ये आवर्त बीजी होगा, ये अनावर्त बीजी नहीं होगा, आवर्त बीजी। ठीक है, ये आवर्त बीजी है, अनावर्त बीजी नहीं है, गलत छप गया यहाँ पे। चलिए बात करते हैं पीछे, यह है अनावर्त बीजी, ये देखिए बात करते हैं अनावर्त बीजी छूट गया था पीछे। अनावर्त बीजी ऐसे पौधे जिनमें बीजांड अंडाशय से ढके हुए नहीं होते, अनावर्त यानी उनके ऊपर कोई आवर्त नहीं होता, कोई आवरण नहीं होता है, और ये निषेचन से पूर्व तथा बाद में भी अनावर्त रहते हैं। इन्हें नग्न बीजी पादप भी कहा जाता है। कुछ पादप जड़ कवक के साथ सहयोग कर लेती है, जिन्हें कवक मूल कहते हैं। कवक मूल किसे कहेंगे भाई? जो मूल है, जो जड़ है, वो किसके साथ में संयोजित हो जाती है? कवक के साथ में यदि संयोजित हो जाती है तो उसे कवक मूल कहा जाता है। कवक मूल का उदाहरण है पाइनस, वेरी इंपॉर्टेंट। कवक मूल का उदाहरण कौन सा है? पाइनस होता है।
आगे आता है कुछ पादपों की जड़ें साइनोबैक्टीरिया। देखो साइनोबैक्टीरिया के बारे में आपको बता देता हूँ, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करते हैं, यानी जमीन के अंदर कुछ पादपों की जड़ों के अंदर ये बैक्टीरिया पाए जाते हैं साइनोबैक्टीरिया। ये क्या करते हैं, वायुमंडल की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। तो कुछ पादपों की जड़ें साइनोबैक्टीरिया के साथ में सहयोग कर लेती है, अतः इन्हें प्रवाल मूल भी कहते हैं। जैसे साइकस, तो साइकस एक प्रवाल मूल है और पाइनस जो है वो एक कवक मूल है। तो इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।